हेलो टू एवरीवन तो भाई लोग, मैं होप करता हूँ आप बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और Vlog with Jaat की न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। तो भाई, आज अपने सामने है Classic 350 बेसिकली कुछ दिन पहले आपने इसकी वीडियो देखी होगी, इसकी की में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी, जिसकी वजह से स्टार्ट नहीं हो रही थी। अगर नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। और ये जो वेरियंट है, जो सिग्नल वेरियंट है, इसके दो कलर निकाले हैं आर ई ने, एक है एयर बॉर्न ब्लू, दूसरा है storm rider sand, जो कि आज हमारे सामने एक गाड़ी बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है। हाँ मुझे मालूम है, मैं भी बुलेट बुक कर रहा हूँ, बट जब हम बुलेट लेके आएँगे मैं बताऊँगा कि मैंने कौन सी वाली बुलेट बुक करी है। बट आज हम इसके बारे में बात करेंगे क्योंकि मेरे को ये कलर पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। और ये जो आप नंबर देख रहे हो ना इसके पेट्रोल टैंक पे, इसकी बहुत अच्छी story है, तो वीडियो को पूरा देखना, इसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा कि क्या क्या इसके पीछे story का राज है। तो करते हैं इस वीडियो को start. Hit the subscribe button, hit the like button, let's go. जी, सबसे पहले इस गाड़ी के लुक्स की बात कर लेते हैं। तो सामने की साइड अगर हम देखें तो सामने की साइड हमें मिल जाते हैं हेलोजन बल्ब, जैसे कि आप देख सकते हो। एलईडी आप चाहो तो बाहर से लगवा सकते हो, बाकी तो सब आपके ऊपर डिपेंड करता है। और नीचे यहाँ में मिल जाते हैं सॉकर्स। और नीचे की साइड देखें तो जो इसका मैट ग्रे कलर आ रहा है उसमें हमें मिल जाते हैं एलॉय व्हील्स। बट बेसिकली इसमें हमें यही ताने मिलती हैं, जिन्हें हम ताने बोलते हैं हिंदी में। और फर्स्ट अप्रैल 2021 से सारी बुलेट की प्राइस में काफ़ी ज़्यादा चेंज आया। जब वो मैं अपनी बुलेट लूंगा तो मैं बताऊंगा कि उसकी प्राइस में कितना चेंज आया था। बेसिकली जब ये ऑन रोड ली थी तो टू लाख सेवनटीन थाउजेंड के आसपास की ये पड़ी थी। बट सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके स्पीडोमीटर की। तो नॉर्मली ये हमें स्पीडोमीटर मिल जाता है। बाकी फ्यूल टैंक का इंडिकेशन आज भी बुलेट नहीं देती अपनी गाड़ियों में। ये मिल जाता है एबीएस का, ये फ्यूल टैंक का, ये इंजन का। ये इंजन कनेक्ट है, मैं दिखाता हूँ ये इंजन किससे कनेक्ट है, ऑक्सीजन पाइप से। तो सामने से ऊपर से लुक कुछ ऐसा है। चलते हैं इसके नीचे इंजन की साइड। तो इंजन की बात करें तो E F I three fifty का इंजन इसके अंदर दिया गया। पुरानी वाली में ट्विन स्पार्क मिलता था। आपको मिल जाते हैं जितने भी आपको सामान रखने, मतलब मेडिकल के पेपर्स वगैरह, उस सब के लिए दिया गया। और सबसे क्लासिक जो है ना, साइलेंसर में बेसिकली क्या है कि अब सब ये चाहते हैं कि इसको चेंज करवाना ज़्यादा बेटर है क्योंकि आवाज़ होती है। बट सबसे बड़ी दिक्कत क्या आती है इसे चेंज करवाने पे, वो ये है कि अगर आप इसे चेंज करा तो इंजन की वारंटी खत्म हो जाती है। बेसिकली गाड़ी की वारंटी खत्म हो जाती है। आर ई वाले सीधे बोलते हैं अब हमारी कोई भी गारंटी नहीं है इस गाड़ी को रिलेटेड, क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा लोड पड़ता है इससे, बट आवाज़ भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है, तो इसलिए लोग लगा लेते हैं। बाकी सब डिपेंड करता है कि आपको क्या ठीक लगता नहीं लगता। अब हम बात कर लें पीछे की, तो पीछे की साइड भी हमें मिल जाती है टेल लैम्प, दो हमें मिल जाते हैं इंडिकेटर्स, और ऐ-, ऐसा कुछ है इसका लुक। बेसिकली लुक्स में कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं किए हैं, बट हाँ फीचर्स वगैरह देखा जाए तो वो उस गाड़ी के काफ़ी सारे चेंज हो चुके हैं। और अगर हमें मिल जाता है लेग गार्ड, अब बेसिकली जो स्ट्रेट वाला लेग गार्ड लगता था वो उसमें अच्छे से नहीं लग पाता है, क्योंकि ये जो हमारा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन पाइप मिल जाता है इसकी वजह से वो स्ट्रेट वाला नहीं लगता, तो इसलिए ये वाला लगता है। तो लुक्स वगैरह में अगर आपको मॉडिफिकेशन कराना है तो अपने अकॉर्डिंग आप कुछ भी करा सकते हो, इस पर आप रस्सी वगैरह बंधवा सकते हो, वो सब आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब हम बात कर लेते हैं numbers की। तो भाई बेसिकली सबसे पहले बात करें ऑरेंज और ग्रीन में लिखा हुआ 49, इसका मतलब ये है कि इंडियन Army 1949 से आरई की बाइक्स को यूज कर रहे हैं, और आरई ये शो करना चाहता है कि हमारा रिलेशन इंडियन Army से इतना लंबा है। दूसरा बात करें R E two one seven zero four zero, इसका मतलब ये है कि ये आरई का खुद का है, खुद का सीन है कि जितनी बाइक्स उन्होंने इसमें बनाई हैं उन सब पे नंबर दिया। बेसिकली इन्हीं दोनों एयरबॉर्न ब्लू पे और storm rider sand पे हमें मिलते हैं नंबर्स। अब ये गाड़ी का नंबर इस पर डिपेंड करता है, जैसे मान लीजिए आपकी गाड़ी का नंबर है, आपकी गाड़ी बनी है पच्चीस सौ छब्बीस नंबर पे, तो zero zero two five two six का नंबर हो जाएगा। तो भाई ये इस नंबर को डिनोट करता है। काफी अच्छी मार्केटिंग स्किल्स है कि उनको मालूम है कि उनकी कितनी गाड़ी सेल में है, तो इससे मालूम पड़ता है two one seven zero four zero इस गाड़ी का नंबर है और हर गाड़ी पे नंबर अलग मिलता है। भाई चीज अगर आपको ये चीज पता थी तो उसके लिए वेल एंड गुड, और नहीं पता थी तो मैंने आपको बता दिया। तो इसी बात पे hit the like button, hit the subscribe button. चलते हैं गाड़ी के और थोड़े फीचर्स के बारे में बात कर लें तो जो इंजन है वो काफी ज्यादा पावरफुल हमेशा सही है और लोगों की पसंद रही है कि बुलेट होनी चाहिए मैंडेटरी। और भी और भी मार्केट में गाड़ियां हैं बट इंसान चाहता है कि बुलेट बहुत ज्यादा जरूरी है। बाकी अगर मैं बताऊं तो क्लासिक के क्लासिक की इकलौती ऐसी गाड़ी है जिसमें इतने सारे कलर मिलते हैं। बेसिकली उनके पास स्टैंडर्ड भी है, अब तो उन्होंने नई मीटियोर भी निकाल दी है, कॉन्टिनेंटल जीटी भी निकाल दी है, बट सबसे ज्यादा सेल, सबसे ज्यादा डिमांड और सबसे ज्यादा कलर्स हमें मिलते हैं Classic 350 के अंदर। और इससे पहले इसका क्लासिक का 500 सीसी वेरिएंट भी आता था, वो उन्होंने बंद कर दिया है, बट अब केवल और केवल 350 चल रहा है। और लुक वाइज ये गाड़ी इतनी प्यारी लग रही है, मतलब कि एक फेस टर्निंग बाइक आप इसे बोलोगे सब एक बार। और अब चलते हैं इसके नीचे वाले पोर्शन में। टायर की अगर हम बात कर लें, सबसे पहले ड्यूल चैनल एबीएस इसके अंदर दिया गया, शॉकर हमें इसके अंदर मिल जाते हैं। शॉकर्स बहुत ज्यादा सही है। बात करूं उसकी सिटिंग अरेंजमेंट की तो सिटिंग के नीचे भी हमें शॉकर्स मिल जाते हैं, तो लॉन्ग रूट पे आपको खासा दिक्कत नहीं होने वाली है। अगर आप दो राइडर जा रहे हो तो आप बहुत लंबे रूट पे भी आराम से जा सकते हो। और लेह लद्दाख वाली बात तो मैंने करी थी, तो लेह लद्दाख तो मैं जरूर जाऊंगा अपनी बाइक से, तो उसके लिए आपको चैनल सब्सक्राइब करना है, तभी आप मेरी आगे वीडियोस देख पाओगे। बाकी और अगर आपको इस गाड़ी के बारे में कुछ भी पूछना हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। एबीएस में इस गाड़ी के अंदर मिल जाता है, जो कि बहुत सही है यार। ब्रेकिंग ब्रेकिंग में एबीएस आज के टाइम पे काम आता है, एबीएस में इसके अंदर दे दिया गया। तो भाई ये था बुलेट 350 का एक नॉर्मली एक रिव्यू जो मुझे काफी अच्छी लगी है बाइक। और अपनी जब बाइक आ गई मैं उसके बारे में बताऊंगा, उसे भी टेस्ट वगैरह हम करेंगे कि पेट्रोल कितना एवरेज वगैरह कितना देती है। बाकी कंपनी बेसिकली 35 टू 37 के एमपीएल का इसमें एवरेज क्लेम करती है। तो भाई इस वीडियो को आज हम यहीं एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you so much.